हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्ण। आज देखिए हम ये प्यारी सी ब्यूटीफुल ड्रेस बनाएंगे और ये मैंने लड्डू गोपाल के लिए बनाई है। फोर, फाइव और सिक्स नंबर के लड्डू गोपाल के लिए ईज़िली आ जाएगी। तो ये बहुत ही सुंदर है और दो सीधी पट्टी से मैंने ये ड्रेस बनाई है। आप ऐसे इजी ड्रेस बना सकते हो आसानी से घर पर। तो सबसे पहले मैं पहना के दिखाती हूँ उनको। तो देखिए लड्डू गोपाल के ऐसे नेक में आ, कहते हैं हमने पहले पहना दिया है, उसके बाद टर्न करेंगे और टर्न करके यहाँ बैक में डोरी लगा देंगे और डोरी लगा के यहाँ पे हमें नॉट लगा लेनी है और फिर बाद में आप बैक से हम यहाँ पे पिनअप कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे चिट बटन भी लगा सकते हो। तो ऐसे देखिए हमने ये पिनअप कर लिया तो बहुत ही प्यारी और बहुत सुंदर लग रही है जैसे आप देख रहे हो और बहुत सुंदर इसका कॉम्बिनेशन लग रहा है। अब इसमें हम इनको पग धारण कराएंगे। तो देखिए इनको हमने पहना दी है और बहुत ही प्यारे लग रहे हैं जैसे आप देख रहे हो। आप ऐसे इजी वे में घर पे ऐसी सुंदर सी प्यारी सी ड्रेस बना सकते हो, बहुत ही कंफर्टेबल है। और आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन का बटन दबाइएगा जैसे आपको ऐसी नई नई नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना।
तो देखिए लड्डू गोपाल की ड्रेस बनाने के लिए हमने ये वाइट कलर का ये कपड़ा लिया है। तो ये हमने बेस वाला कपड़ा लिया है और इसकी हमने लेंथ देखिए फोर इंच ली है और इसकी जो चौड़ाई नापेंगे तो ये हमारी पूरी थर्टी थ्री इंच है। अब मैंने लिया है तो ये हमने पौने तीन इंच लिया है इसकी लेंथ और इसकी चौड़ाई भी हमने थर्टी थ्री इंच ली है। हम फ्रिल वाली ड्रेस बना रहे हैं। अब देखिए हम ऐसे एक फोल्ड करेंगे, एक बार और फोल्ड करके इसको हमें सिल लेना है और फिर इसमें हम लेस लगाएंगे।
अब इसमें हम प्लीट्स डालेंगे। तो पतली पतली प्लीट्स चढ़ाते हुए हमें इसमें प्लीट्स बना लेनी है। तो इस तरह से हम इसको कंप्लीट करेंगे। इसको भी हमें सेम प्रोसेस से कंप्लीट करना है। तो हम पहले फोल्ड करेंगे, फोल्ड करके सिलेंगे और फिर इसमें हम लेस लगा लेंगे। तो इसको हम पहले कंप्लीट कर लेते हैं। अब इसमें भी हम प्लीट्स में बना लेंगे। तो पतली पतली प्लीट्स बनाते हुए चढ़ाते हुए हमें बना लेना है। तो इसको भी हम वैसे ही कंप्लीट करेंगे जैसे हमने वाइट वाला कंप्लीट किया है। तो ऐसे ही तीन चार प्लीट्स बनाते हुए फिर इसमें हम सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से हम ये पूरी प्लीट्स बना लेंगे।
तो देखिए अब हम कमर नापेंगे, हमें कमर पट्टी लगानी रहेगी और इसको अटैच करना रहेगा। तो ये ऐसे रखना है, रखते हुए हम ऐसे करेंगे तो ये हमारा पूरा फाइव इंच आ रहा है। फाइव इंच तक हम दोनों को सेट हमें करना है। तो हमारा दूसरा भी फाइव इंच है और दोनों को ऐसे रखते हुए पहले अटैच करेंगे तो एक के ऊपर एक रखना है और अटैच करना है। तो देखिए हम थोड़ा सा निकालते हुए करेंगे कि वाइट हमारा नीचे ना दब जाए, तो हमें थोड़ा सा निकालते हुए और फिर अटैच करना है। तो कमर पट्टी लिए है और इसकी हमने देखिए पौने दो और इधर से ये पौने दो है और उधर से नापेंगे तो ये हमारी पूरी हमने साढ़े दस ली है, क्योंकि इससे हम स्ट्रिप भी बनाएंगे और ये डोरी भी लगेगी। तो अब इसको हमें अटैच करना है, बैक में रखना है। बैक में रखते हुए मिड पहले निकालते हुए और फिर हम इसमें इसको रखेंगे और इसमें मिड रखते हुए और अटैच करेंगे। अब देखिए इसको हमें ऐसे फोल्ड करना है। फोल्ड करके हम ऊपर वाले को भी फोल्ड करेंगे। तो जो हमने सिला है उसको फोल्ड करेंगे, फिर ऐसे ये ऊपर वाला फोल्ड करेंगे और एक बार और फोल्ड करते हुए हमें चढ़ाते हुए इस पर लगा लेना है। तो कमर पट्टी ऐसे हम अटैच कर लेंगे। तो ये पूरा हमें सिल लेना है।
तो देखिए इस तरह से ये घेर कंप्लीट हो गया है। अब हम चो तो देखिए चोली बनाने के लिए हमने ये पूरी सिक्स लिया है इधर से और इधर से हमने ये पूरा थ्री इंच ली है, ठीक है। अब इसको हमें ऐसे फोल्ड करना है। फोल्ड करके एक बार और फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके इसमें हमें निशान लगाना है। निशान लगा के फिर हम इसको कट करेंगे। तो ये हमें ऊपर जो ऑन फोल्ड है वहाँ पे रखना है और रखते हुए हम यहाँ पे देखिए वन इंच से एक पॉइंट कम हम इसमें निशान लगाएँगे और इसको अब हमें टेढ़ा डायगोनल शेप दे करके फिर कट करना है। तो ये देखिए हमें इसमें हल्का सा ऐसे शेप लाना है। तो ये डायगोनल लाते हुए हमें इसमें कट देना है। तो आप चाहें तो स्केल ले सकते हो या किसी चीज़ से इसमें ऐसे ड्रॉ कर सकते हो। तो ये ऐसे देखिए हमने इंची टेप रखा है, इसी को अब हम ड्रॉ करते हुए अब इसी पे कट लगा लेंगे। अब कट करने के बाद जो ऑन फोल्ड है उसको भी हम कट करके निकाल लेंगे और फिर इसको हमें इस उल्टा करके और इसको चार तीन तरफ से सिलना है, नीचे साइड नहीं सिलना है क्योंकि हमें इसको फोल्ड करना रहेगा। तो ये हमने दोनों पार्ट उल्टा किया, एक के ऊपर एक ऐसे रखेंगे और सीधा पार्ट अंदर रहेगा और फिर इस पर हमें सिलाई लगा लेनी है। तो हम यहाँ से देखिए ऐसे सिलाई लगाते हुए इसको अटैच कर लेंगे और फिर इसको सीधा कर लेंगे। अब देखिए हमने ये स्ट्रिप ली है और ये हमने वन इंच ली है, इधर से नापेंगे तो ये हमारी साढ़े छः इंच है और इसको मिड में रखना है और अटैच करना है। उसके बाद टर्न करके फिर से इसको सिल लेना है, जैसे हमने कमर पट्टी लगाई थी। तो इसको पहले सिलेंगे। तो देखिए इसको हम सिल लेंगे और सिलने के बाद फिर हमें इसको देखिए ऐसे टर्न करना है। टर्न करके हमें ये सामने लाना है। सामने लाते हुए जो हमने सिला है वो पार्ट हम ऐसे फोल्ड करेंगे और ऊपर वाला पार्ट फोल्ड करेंगे और फोल्ड करते हुए हमें एक बार और फोल्ड करना है तो हमारी ये स्ट्रिप बन गई। अब इसको हमें पूरा सिल लेना है तो हम इसको सिल लेते हैं। तो देखिए इसमें अब हम लेस लगा लेंगे। तो ऊपर की तरफ हमें लेस लगाना है और लगाते हुए इसको हम सिलेंगे।
अब देखिए हमें घेर लेना है। घेर को हमें ऐसे उल्टा फोल्ड करना है और फोल्ड करते हुए हमें यहाँ पे निशान लगाना है, तो हम मिड में निशान लगाएंगे। तो ये हमने बैक में निशान लगाया मिड में, और चोली का भी मिड लेते हुए इसको अटैच करेंगे। तो देखिए हमने कैप के लिए लिया है, तो ये हमने पौने दो ऐसे नापेंगे और इधर से नापेंगे तो ये हमारी पूरी साढ़े छः है। अब इसको हमें उल्टा फोल्ड करके पहले हम सिल लेंगे और फिर सिल करके हमें इसको टर्न कर लेना है और टर्न करके सीधा कर लेना है। तो देखिए अब हमने ये स्ट्रिप ली है, ये हमने पौने दो इंच ली है और इधर से नापेंगे तो ये हमने पूरी साढ़े सात ली है और इसमें लेस लगा के कंप्लीट करेंगे। ऐसे दूसरा पार्ट लिया है, ये डेढ़ इंच का लिया है और इस इधर से नापेंगे तो ये हमने छः इंच का लिया है। और तो इस तरह से हमने ये कंप्लीट कर लिया। इसमें हमने लेस लगा ली है और लेस लगा के इसको कंप्लीट किया है। अब इसको हमें पग का शेप दे करके और यहाँ पे इसको अटैच करना है, सिलना है। इसको हम सुई के हेल्प से अटैच करके सिल लेंगे।
अब देखिए हमने वाइट स्ट्रिप ली है और इसको हम ऐसे फोल्ड करते हुए कलरी का हमें शेप देना है, तो ऐसे फोल्ड करके कंप्लीट करेंगे और फिर इसको थ्रेड से हम नॉट लगा के कंप्लीट करेंगे। अब देखिए दोनों को एक के ऊपर एक रखेंगे। हमने दूसरी कलरी भी ऐसे ही कंप्लीट की और रखने के बाद इसको पहले अटैच करेंगे एक के ऊपर एक रखते हुए, फिर इसको हमें पग में अटैच कर लेना है।
तो देखिए हमने लड्डू गोपाल को पहना दिया है और इनके ऊपर बहुत ही प्यारी लग रही है जैसे आप देख रहे हो, और बहुत इजी वे में आप ऐसी प्यारी सी ड्रेस बना सकते हैं दो सीधी पट्टी से। आप ज़रूर बताइएगा आपको ये कैसी लगी। राधे राधे ज़रूर बोलिएगा कमेंट्स में। जय श्री कृष्णा।